हम कह सकते हैं कि शाह गरम जरूर हैं, लेकिन मोदी अभी भी नरम है और वो नरमी हमने बार बार देखी है। और ये नरमी सिर्फ मोदी के तरफ से ही नहीं है, प्राइम मिनिस्टर मोदी के तरफ से नहीं है, ये नरमी हमने नीतीश कुमार के तरफ से भी बार बार देखी है। इसलिए आप देखेंगे कि नीतीश कुमार जब कभी भी अटैक करते हैं अगर सेंटर में अभी भी, तो कहते हैं कि वो लोग दिल्ली कभी भी नहीं कह-, कहते, प्रधानमंत्री मोदी को डायरेक्ट अटैक नहीं करते, वो इस तरीके से कहेंगे वो लोग आपको कब्जा किए हुए हैं, दिल्ली आपको काम करने नहीं देगा, जो 2014 में आए वो 2024 में नहीं आएंगे। आप कभी भी नहीं देखेंगे कि Nitish Kumar directly prime minister Modi को अटैक करते हो। और साथ ही साथ आप प्राइम मिनिस्टर मोदी को भी देखेंगे, भले ही चुनाव प्रचार में अगर एक दूसरे के सामने खड़े होंगे तो नाम लेना मजबूरी होगा, लेकिन आप देखेंगे कि एक स्कोप शीर्ष नेतृत्व के द्वारा छोड़ा गया है और ऐसा bjp के अंदर मानना है, मैं आपको कह रहा हूं। और ये bjp ही नहीं, bjp के तमाम घटक दल हैं, वो ऐसा मानते हैं कि नीतीश कुमार 2025 से पहले एक बार और परिवर्तन करेंगे। वो किस तरह का परिवर्तन होगा, ऐसी <coughs> सोच bjp के बड़े नेताओं में भी है, ये शक कह लीजिए या जो कह लीजिए, और bjp के घटक दलों में भी है। और जिस तरीके से नीतीश कुमार व्यवहार इन दिनों कर रहे हैं, जाहिर तौर पर कई समय ऐसा दिखाई पड़ता है कि नीतीश कुमार आखिरकार चाह क्या रहे हैं, वो करना क्या चाह रहे हैं। कई सारे ऐसे मुद्दे हैं जिस पर उनका स्टैंड rjd से अलग दिखता है। आप देखें, अभी 1,20,000 लोगों की नियुक्तियां हुई, यह सच है कि ये, अ, rjd के मैनिफेस्टो में ये बात थी 2020 में और यूथ ने rjd को सपोर्ट किया, लेकिन नीतीश कुमार ने नियुक्तियां की और नीतीश कुमार ने एक मीटिंग में rjd के जो मंत्री आलोक मेहता उनको कह भी दिया कि खुद क्रेडिट लेने से बचिए, सरकार को क्रेडिट दीजिए। अगले दिन हमने गांधी मैदान में देखा कि होर्डिंग में सिर्फ नीतीश कुमार का चेहरा दिखाई दे रहा था, डिप्टी सीएम गायब थे। तो नीतीश कुमार की कोशिश अभी भी है कि उनकी एक अलग आइडेंटिटी बनी रहे और अलग आइडेंटिटी बनी रहे। और साथ ही साथ इन दिनों पटना के सड़कों पर, jdu के ऑफिस में, किसी मंत्री के घर में जिस तरीके से वो चले जा रहे हैं, अपना एक्टिवनेस दिखा रहे हैं, वो ये भी दिखा रहा है कि वो अपनी एक सेपरेट आइडेंटिटी बनाना चाह रहे हैं। उनके मन में क्या चल रहा है वो तो एक अलग बात है, लेकिन नीतीश कुमार एक चीज साबित करना जरूर चाह रहे हैं कि नीतीश कुमार वैसे ही एक्टिव हैं, क्योंकि बीच में उनके स्वास्थ्य को लेकर के भी कई लोगों ने कई तरह के गंभीर आरोप लगाए। साथ ही साथ वो ये भी बताना चाह रहे हैं कि वो नीतीश कुमार हैं जो नौकरियां बांट रहे हैं। बिहार में जो कुछ अच्छा हो रहा है नीतीश कुमार खुद क्रेडिट लेना चाह रहे हैं, इसलिए आपने उनके पोस्टर्स में, होर्डिंग्स में उनके चेहरे को देखा। मतलब आप कह सकते हैं कि उनकी जो खोई हुई सियासी जमीन हमें 2020 के विधानसभा चुनाव में नजर आई, वो अपनी खोई हुई सियासी जमीन को वापस पाना चाहते हैं और साथ ही साथ ये बताना चाहते हैं कि पिछड़ों और अति पिछड़ों के असली मसीहा वो हैं। जातीय जनगणना भी उनके नेतृत्व में हुआ है। आगे की राजनीतिक करवटें जो भी ले, उनकी राजनीति जो भी करवटें ले, लेकिन एक बात साफ नजर आता है कि अमित शाह सीधे तौर पर हेड ऑन नीतीश कुमार को लेते देखे गए, लेकिन इस तरह की तलखी हमने कभी भी प्राइम मिनिस्टर और नीतीश कुमार के बीच में नहीं देखी, एक दूसरे को लेकर के सीधा एक्यूज करते नहीं देखा। तो निश्चित तौर पर मेरा तो यही मानना है खुशबू कि अमित शाह कार्यकर्ताओं की आवाज बनकर के जरूर सुनाई पड़ते हैं। अमित शाह मान चुके हैं कि निश्चित तौर पर नीतीश कुमार को एक्सपोज करना चाहिए, बार-बार उन्होंने पलटी मारा है और साथ ही साथ वो लालू प्रसाद के इन्फ्लुएंस में काम कर रहे हैं, इसलिए इस तरह के केसेस में अमित शाह हमें एग्रेसिव नजर आए। लेकिन अगर आप नीतीश कुमार को देखेंगे तो नीतीश कुमार अक्सर इनडायरेक्टली बीजेपी पे अटैक करते नजर आएंगे और बीजेपी पे अटैक करते भी हैं तो प्रधानमंत्री मोदी का नाम लेकर के अटैक करने में, हमला करने से वो हमेशा बचते हैं। इससे एक बड़ा सवाल जरूर उठता है कि कहीं ना कहीं रिप्रोचमेंट का एक स्कोप तो जरूर खुला हुआ है।